How to fix
Samsung J2 Core.
Cellular network not available problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है cellular network not available problem कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सेलुलर नेटवर्क यानी आपका मोबाइल नेटवर्क, ठीक है, अगर यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, आपको नेटवर्क नहीं मिल पा रहा है, तो कैसे आपको फिक्स करना होगा, आज के इस वीडियो पर मैं आपको कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, जिसके थ्रू आप अपने cellular network not available problem को डेफिनेटली फिक्स कर पा कर पाओगे। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या है, अगर आपका सेलुलर नेटवर्क अवेलेबल नहीं है तो आप दोस्तों अपने सिम कार्ड को इजेक्ट कर दीजिए, यानी कि सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर पे निकालना है, मोबाइल को रिस्टार्ट करना है, उसके बाद सिम कार्ड को अंदर पे भर देना है, इंसर्ट करना है। ठीक है, और चेक करके देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं हो रहा है एक बार फ्लाइट मोड को ऑन करके देखिए। ठीक है, फ्लाइट मोड ऑन करके 30 सेकेंड वेट करें, 30 सेकेंड के बाद फ्लाइट मोड को ऑफ कर दीजिए। ऑफ करने के बाद दोस्तों आपका नेटवर्क आ चुका होगा, चेक कर ले। ठीक है, अगर सॉल्व हो जाते हैं प्रॉब्लम ठीक है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो कनेक्शंस पे जाए, मोबाइल नेटवर्क्स को ओपन करें और दोस्तों नेटवर्क मोड को स्विच करके देखिए। ठीक है, four G, three G, two G के बीच में, या फिर आप नेटवर्क ऑपरेटर में जाके नेटवर्क को मैनुअली या तो फिर ऑटोमेटिकली इस बटन को ऑन ऑफ करके यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसको ऑफ करते हैं तो मैनुअल नेटवर्क आपको दिख जाएगा, आपके एरिया में कौन सा नेटवर्क अवेलेबल है, जियो का या फिर एयरटेल का, वो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका एयरटेल सिम है तो एयरटेल नेटवर्क ही यूज़ करें, उसमें रजिस्टर कीजिए। अगर जियो है तो जियो में रजिस्टर कीजिए। जियो सिम है एयरटेल पे रजिस्टर नहीं हो सकते, एयरटेल सिम जियो पे रजिस्टर नहीं हो सकते। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान पे रखना है। और यहाँ पे आपका नेटवर्क सेटिंग एक बार रीसेट ज़रूर करना। उसके लिए जनरल मैनेजमेंट पे जाइए, रीसेट पर क्लिक कीजिए और रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर जाके रीसेट सेटिंग पर दबा के मोबाइल पासवर्ड भर देना है और नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आपका cellular network not available problem फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको फिक्स करना है। बाय एनी चांस अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आते हैं तो वाईफाई की मदद से सॉफ्टवेयर को अपडेट करके देखिए। अगर मोबाइल के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो वो सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद फिक्स हो जाएगा। अगर आपके सिम पे ही प्रॉब्लम है तो आप कस्टमर केयर को कांटेक्ट करके बात कर सकते हैं। आपके सिम से नहीं कर पा रहे दूसरे सिम से कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है सिम डीएक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है। कई बार सिम डीएक्टिवेट हो जाते हैं, उसके वजह से सेलुलर नेटवर्क नहीं आ पाते। तो आप अगर एयरटेल सिम यूज़ कर रहे हैं one nine eight one two one call कर सकते हैं। अगर जियो है वन नाइन डबल सेवन, अगर दूसरा कोई है तो आप वन नाइन एट पे कर सकते हैं, या फिर आप गूगल पे जाके भी चेकआउट कर सकते हैं। और ये दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखें, आपके एयरटेल सिम पे प्रॉब्लम आ रहा है तो एयरटेल सिम दूसरे वाले लेके ही आपको कॉल करना है। जियो सिम पे प्रॉब्लम आ रहा है तो दूसरों का जियो सिम, ठीक है, घर वाले का, फ्रेंड्स का जियो सिम से आप कॉल करके पूछिए मेरे इस नंबर पे इस तरीके का प्रॉब्लम है क्या हुआ है, वो आपको कंप्लीट डिटेल्स बता देगा, ठीक है। लेकिन आपसे वो कुछ जानकारी पूछेगा कॉन्फर्मेशन के लिए, तो उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या हुआ है, ठीक है। जितने भी सॉल्यूशन था यहाँ पे, ठीक है, जितने भी सॉल्यूशन था मैंने यहाँ पे आपको दे दिया है। सिंपली आप उसको फॉलो कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं अपना प्रॉब्लम। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको ये पसंद आया होगा। Thanks for watching.